मकर संक्रांति पर देश के कई हिस्सों में पतंगोत्सव आयोजित किया जाता है। इसमें दूर दूर आकर लोग पतंगबाजी करने के लिए एक जगह पर जमा होते हैं। कुछ जगह पर तो सामूहिक पतंग उत्सव आयोजित होते हैं, लेकिन शुक्रवार को Nagpur शहर में बारिश आने से सभी का पतंग उड़ाने का मजा किरकिरा हो गया। लेकिन वही कुछ पतंग प्रेमी बारिश रुकते ही एक दूसरे की डोर काटने के लिए लग गए। वहीं दूसरी ओर कोरोना महामारी के चलते पतंगबाजी का जल्लोष कम ही नजर आया।
मकर संक्रांति आते ही तरह तरह के डिजाइन रंगों की पतंगे पतंगबाज के इशारे पर लहराती दिखाई देती है। ऐसे में आसपास का माहौल बहुत ही अच्छा लगता है और रंग बिरंगी पतंगों से सजे आसमान की खूबसूरती ही अलग नजर आती है। मकर संक्रांति के दिन स्नान के बाद सूर्यदेव की पूजा की जाती है। इस दिन सूर्य दक्षिणायन से उत्तरायण होते हैं। उत्तरायण को देवताओं का दिन कहा जाता है। उत्तरायण से दिन बड़ा और रात्रि छोटी होनी शुरू हो जाती है। मकर संक्रांति के दिन से ही विवाह, सगाई, गृह प्रवेश जैसे मांगलिक कार्य भी शुरू होते हैं। वहीं मकर संक्रांति को पतंगों का पर्व भी कहा जाता है। इस पावन अवसर पर देश के कई राज्यों में पतंग उड़ाने की परंपरा रही है। देश के कई हिस्सों में पतंगोत्सव का आयोजन किया जाता है। इसमें जहां बच्चे पतंग उड़ाते दिखते हैं, वहीं इस आयोजन में कई अनुभवी अपनी पतंगबाजी की कला का प्रदर्शन करते नजर आते हैं। पतंगों के इस उत्सव में लोगों की भारी भीड़ जमा होती है। यही वजह है कि इस मौके पर लोग खुले मैदानों और छतों पर पतंग उड़ाते नजर आते हैं और ऐसे में आसमान रंग बिरंगी पतंगों से सजा नजर आता है। मकर संक्रांति पर लोगों में पतंगोत्सव को लेकर उत्साह नजर आता है, लेकिन इस बार का पतंगोत्सव Nagpur वासियों के लिए ठंडा रहा। सुबह से ही बारिश आने से पतंग प्रेमी नाराज हो गए। वहीं बारिश रुकते ही दोपहर से आसमान में फिर रंग बिरंगी पतंगे उड़ती नजर आई। बच्चों से लेकर बड़ों ने भी पतंग उड़ाते हुए एक दूसरे की डोर काटी। चारों ओर वो काट का आवाज गूंज रहा था। कई मकानों के छतों पर बच्चे अपने परिवार के साथ मिलकर तो कुछ दोस्तों के साथ मिलकर पतंग उड़ाते नजर आए। वहीं किसी की पतंग काटने पर म्यूजिक के साथ लोग थिरकते नजर आए। वहीं कोरोना महामारी के चलते प्रशासन द्वारा सख्त पाबंदियां भी लगाई गई है। भीड़ ना हो इसका भी प्रशासन ध्यान रख रही है। कुछ लोग तो डर के मारे इस साल अपने घर पर ही परिवार के साथ मकर संक्रांति मनाते नजर आए। एक दूसरे को तिलगुड़ देकर मकर संक्रांति की शुभकामनाएं दी। घर में रहना एक तरह से इस महामारी काल में ठीक भी और सुरक्षित भी है, ताकि खुद सुरक्षित रहे और अपने परिवार को भी सुरक्षित रखें। आप सब भी प्रशासन द्वारा बताए गए नियमों का पालन करें और सुरक्षित रहिए।